सो हे गाइस, आज हम देखने वाले हैं क्लास एट के सिविक्स के चैप्टर एट जो कि है confronting marginalisation. तो यहाँ पे सबसे पहले आता है कि आखिर कॉन्फ्रॉन्टिंग मतलब क्या है। कॉन्फ्रॉन्टिंग का मतलब होता है कि किसी चीज़ से निपटना या उसका सामना करना। जैसे कि जो मार्जिनलाइजेशन होता है, इसमें हमने जैसे अपने पिछले चैप्टर में देखा है कि जो लोग माइनॉरिटी में होते हैं, जिनकी संख्या दूसरे के मुकाबले कम होती है ना, उन्हें कभी-कभी जो है ना इनइक्वलिटी फेस करनी पड़ जाती है, ठीक है, कभी-कभी उनको डिस्क्रिमिनेट किया जाता है। तो ये सब चीज़ों को कैसे रोका जाए, इससे सामना कैसे किया जाए, तो वही हम इस पूरे चैप्टर में देखने वाले हैं। तो चैप्टर स्टार्ट में बताया गया है कि हमने अपने पिछले चैप्टर में टू डिफरेंट ग्रुप्स के बारे में देखा था, जो कि थे मुस्लिम्स और आदिवासीज, और उनके अनुभव को, जैसे कि उनके साथ इनइक्वलिटी हुआ था और डिस्क्रिमिनेशन हुआ था। तो उसी को यहाँ पे कहा जा रहा है कि ऐसे जो ग्रुप्स होते हैं ना, वो थोड़े कम पावरफुल होते हैं, बट वो बहुत ज़्यादा जो है लड़ाइयाँ लड़ते हैं, विरोध करते हैं, स्ट्रगल करते हैं, ताकि इन सब चीज़ों को ख़त्म किया जा सके। इवन यहाँ बताया जा रहा है कि जब ऐसे सिचुएशंस आए हैं, ठीक है, तब उन लोगों ने कुछ स्ट्रेटजीज़ को अपनाए हैं, जैसे कि बहुत पहले से ही होता आ रहा है। तो, तो जैसे पहला नंबर पे हो गया रिलीजियस सोलेस, इसका मतलब हुआ धार्मिक तसल्ली, या फिर आप कहो कि शांतिपूर्ण रूप से जो है बात को सुलझाना, उसको ख़त्म करना। दूसरा हो गया आर्म्ड स्ट्रगल, मतलब कि जब बहुत ज़्यादा उनके साथ गलत बिहेव हो जाता है तो वो लोग जो है एकदम आक्रामक हो जाते हैं, बंदूक हो गई या फिर और कोई हथियार जो है ये लेकर के मतलब वो विरोध करने जाते हैं। तीसरा हो गया सेल्फ इम्प्रूवमेंट एंड एजुकेशन, मतलब कि अपने आप को बेहतर बना करके ये समाज को दिखा करके कि वो भी कुछ अच्छा कर सकते हैं। चौथा हो गया इकोनॉमिक अपलिफ्ट, मतलब कि कोई और बड़ा काम करके इकोनॉमी को और डेवलप कर सके। जैसे कि ये रहेगा कि जैसे आदिवासी हो गया, उसमें से कोई व्यक्ति जो है कोई अच्छा काम करता है, जैसे कोई किसी चीज़ में थोड़ा तरक्की करता है, तो लोग को ये पता चला कि अरे यार हम क्या समझते थे कि ये ऐसे होते हैं, बट नहीं, ये भी मतलब बहुत अच्छा कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों को दिखा करके तो यही बोला गया है कि ये जो चार सिचुएशंस हमने देखा, religious solace, armed struggle, self improvement and education, economic uplift, ये डिपेंड करता है कि आखिर इनमें से कौन सा वाला जो है ये लोग चूज़ करेंगे, ठीक है, मार्जिनलाइज जो ग्रुप है वो चूज़ करेंगे। ये डिपेंड करता है कि आखिर उनके साथ कैसा बिहेव किया गया है। बहुत ख़राब किया गया रहता है तो वो सीधे जो है आर्म्ड स्ट्रगल पे आ जाते हैं, कम थोड़ा कम रहता है ना, ठीक है, तो वो रिलीजियस सोलेस भी जो है इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर हम लोग पूरे इस चैप्टर में देखने वाले हैं कि किस तरीके से जो ऐसे ग्रुप्स हैं, जैसे कि आदिवासी, दलित, मुस्लिम्स, वुमेन के, ठीक है, वो लोग जो ये कहते हैं कि वो लोग एक डेमोक्रेटिक कंट्री का हिस्सा है, मतलब वो लोग कहते हैं कि देखिए हम लोग ये भारत के ही नागरिक हैं, इसलिए जैसे सबको इक्वलिटी दिया गया है वैसे हमको ही मिलना चाहिए। जब ये इक्वलिटी दिया गया है तो आखिर हमारे साथ ऐसा गलत क्यों किया जा रहा है। तो बात सही है भाई, पॉइंट तो ये निकलता है। फिर दूसरा कि इन्हीं सब चीज़ को लेकर के, मतलब कि इनका जो अधिकार है, राइट है ना, इसको लॉ में भी कैसे बदला जाता है, ठीक है, इसको भी हम लोग देखने वाले हैं। यहाँ पे कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, जस्ट हम लोग इसमें इसी मतलब वीडियो में हम लोग इसके बारे में देखने वाले हैं, ठीक है। और आखिर गवर्नमेंट भी जो है कौन-कौन से जो है एफर्ट करती है, कौन-कौन से जो है रास्ते निकालती है जिससे कि वो लोग जो है इनको विकास कर सके, इनका डेवलपमेंट किया जा सके, मतलब कि ये जो पूरा आपका हो गया Marginalisation को ख़त्म किया जा सके या फिर इसको कम किया जा सके। तो यहाँ पे टॉपिक आता है इन्वोकिंग फंडामेंटल राइट्स। इन्वोकिंग का मतलब है कि उपयोग करना, मीन्स फंडामेंटल राइट का कैसे उपयोग किया जा रहा है। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कॉन्स्टिट्यूशंस में जो है प्रिंसिपल्स लिखे गए हैं। प्रिंसिपल्स में आप बोल सकते हो रूल्स और रेगुलेशंस किसी चीज़ को लेकर के, जिससे कि एक सोसाइटी मीन्स समाज और पॉलिटी, मतलब कि एक राज्य आप समझ लो, मीन्स एक कंट्री पूरा, उसका जो व्यवस्था है वो डेमोक्रेटिक रहे। तो ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है इसी के अंदर जो है फंडामेंटल राइट्स भी लिखे गए हैं। तो ये जो फंडामेंटल राइट्स है ना, ये कॉन्स्टिट्यूशन के एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि इसके अंदर ये बताया गया है कि आखिर कोई एक नागरिक है देश का तो उसको कौन-कौन से अधिकार दिए गए हैं। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो मार्जिनलाइज लोग होते हैं वो इस राइट्स का जो है दो तरीके से इस्तेमाल करते हैं। पहला ये कि जब वो देखते हैं कि उनको ये अधिकार नहीं मिल रहा है तो वो जो है गवर्नमेंट को जो है फोर्स करते हैं या बताते हैं कि देखिए यहाँ पे हमारे साथ गलत हो रहा है, ठीक है, पहला तो ये हो गया। दूसरा ये कि जब ये ऐसा बहुत बार होता रहता है ना, तो वो जो है फिर गवर्नमेंट को फोर्स करने लग जाते हैं कि वो जो है इसके प्रति एक लॉ ही बना दे, मतलब कि एक कानून ही बना दे। तो जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, ठीक है, राइट टू इक्वलिटी को लेकर के। तो एक समाज में मान लेते हैं मेजोरिटी वाले जो पीपल है ना, वो अपना स्कूल बना रहे हैं, लेकिन वहाँ पे जो माइनॉरिटी वाले हैं उनको भी अपना मन कर रहा है स्कूल बनाने का। जब वो अपने स्कूल बनाने जा रहे हैं तो मेजोरिटी वाले उनको बनाने नहीं दे रहे हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ कि सबको इक्वलिटी का राइट है, बट यहाँ पर मेजोरिटी वाले माइनॉरिटी वाले को स्कूल बनाने नहीं दे रहे हैं। तो माइनॉरिटी वाले जो है सरकार को ये कहेंगे कि देखिए हमारे साथ गलत हो रहा है, सरकार जो है उसके प्रति जो है कुछ एक्शंस लेगी। अब अगर देखो ये चीज़ जो है चलता रहता है, मान लो यहाँ पर तो सरकार ने कोई एक्शन ले लिया, अब कहीं और भी ऐसा ही होता है, फिर ऐसा बहुत ज़्यादा बार होता है और बहुत जगह होता है, तब यहाँ पर जो माइनॉरिटी वाले हैं ना वो स्ट्रगल करने लग जाएंगे, वो जो मार्जिनलाइज्ड पीपल हैं, कि आप सरकार को वो कहेंगे कि आप लोग जो है एक लॉ ही बना दीजिए, एक कानून बना दीजिए इसको लेकर के, ठीक है, क्योंकि अगर ये बार बार हो रहा है तो एक प्रति इसकी लॉ बना देने के लिए। तो जब ऐसा कभी सिचुएशन आता है तो जो सरकार रहती है वो फंडामेंटल राइट्स को देखते हुए एक नया लॉ बना देती है, जिसमें रहता है कि ये जो ग्रुप के पीपल हैं ना, ठीक है, ये लोग भी जो है इनका अधिकार है कि ये लोग अपना स्कूल बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं, मीन्स एक कानून ही पूरा बना दिए, अब उनको कोई रोक ही नहीं सकता, अगर रोकेगा तो उस पर जो है बड़ी कार्रवाई होगी।
तो हमने यहाँ तक समझ लिया। अब आता है यहाँ पे आर्टिकल 17। तो जो आर्टिकल 17 है ये कहता है कि जो अनटचेबिलिटी है इसको ख़त्म कर दिया गया है, मीन्स छुआछूत को ख़त्म कर दिया गया। पहले क्या था ना कि छुआछूत के अंदर जो दलित थे उनको बोला जाता था कि तुम ये नहीं कर सकते, तुम वो नहीं कर सकते, तुम पढ़ नहीं सकते हो, तुमको टेंपल में जाना नहीं है, ये सब चीज़ में तो बहुत रोक लगाया जाता था। तो जब आर्टिकल 17 लग गया तो बोला गया कि अब ये अनटचेबिलिटी ख़त्म हो गया। अब जो दलित हैं वो चाहें तो वो पढ़ाई करना चाहते हैं तो वो पढ़ सकते हैं, टेंपल भी जा सकते हैं और पब्लिक फैसिलिटीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। मीन्स पहले उन पर बहुत ज़्यादा रोक लगा दिया गया था समाज के द्वारा, लेकिन अब इन सब चीज़ों को ख़त्म कर दिया गया। और अब अगर फिर भी कोई ऐसा करता है तो इसको क्राइम मानते हुए उस व्यक्ति को जो है पनिश भी किया जाता है। तो ये था हमने आर्टिकल 17 के बारे में देखा। अब देखते हैं आर्टिकल 15। तो ये जो आर्टिकल 15 है ना, ये एक तरीके से आर्टिकल 17 को सपोर्ट करता है, क्योंकि आर्टिकल 15 ये कहता है कि कि देश के किसी भी नागरिक को उसके रिलीजन, उसके कास्ट, उसका रेस, मीन्स वो आदमी कैसा दिखता है, मीन्स हुलिया आप कह सकते हो, फिर वो मेल है या फीमेल, या फिर उसका जो प्लेस ऑफ बर्थ कहाँ पर है, इन सब चीज़ों के आधार पर जो इसको डिस्क्रिमिनेट नहीं करना है। और ये मेनली जो है हेल्पफुल होता है दलित्स के लिए कि जब कभी भी उनके साथ कुछ गलत होता है तो वो जो है अपने फंडामेंटल राइट्स का जो है उपयोग करते हुए गवर्नमेंट को ये कहते हैं कि देखिए हमारे साथ गलत हो रहा है और हमें न्याय मिलना चाहिए। गवर्नमेंट भी देखती है कि अगर इनका फंडामेंटल राइट जो है ठीक है इनको नहीं मिला रहता है तो वहाँ पर एक्शन लेती है। तो ये हमने इसके बारे में देख लिया, ठीक है, कैसे ये हेल्पफुल होते हैं इनके बारे में हमने जान लिया। तो जैसे कि हमने देखा कि जो दलित थे उनके साथ जब भी कुछ गलत होता तो वो फंडामेंटल राइट्स जो है उसका सहारा लेते। वैसा ही सेम जो है अदर माइनॉरिटी ग्रुप्स वाले लोग हैं जो वो भी करते हैं। इसके साथ साथ जो माइनॉरिटी ग्रुप्स वाले लोग हैं ना, वो इस बात पे फोर्स करते हैं कि उनको जो है right to freedom of religion and culture and educational rights मिलने चाहिए। तो ये राइट भी इनको दिए गए हैं। और ऐसा देने का वजह इसलिए कि देखिए अगर कोई ग्रुप है जैसे कि मुस्लिम और पारसीज के बारे में बताया गया है कि इनको ये राइट है कि अपने कल्चर को मतलब जो है गार्ड कर सकते हैं और ऐसा कोई जो डिसीज़न है ले सकते हैं जिनके जिससे कि इनका जो कल्चर है ये बचा रह सके। और ऐसा वजह इसलिए इन लोगों को जो माइनॉरिटी ग्रुप वाले पीपल है इनको कल्चर राइट देने का, ताकि कोई अगर मेजोरिटी वाले हैं, ठीक है, वो इन पर फोर्स करके इनके कल्चर के ऊपर जो है कोई दबाव बना करके ख़त्म करने की कोशिश ना करे, ताकि ठीक है ना सबका कल्चर बना रह सके। तो इसलिए कहा गया है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है ना वो सबको कल्चरल राइट देती है, इन ग्रुप्स को कल्चरल राइट देती है, ताकि ये जो है ऐसा ना कि फ्यूचर में जो है दबाव के वजह से ख़त्म हो जाए इनका कल्चर या फिर उस अस्त व्यस्त हो जाए। इसलिए इन लोगों को जो है कल्चरल राइट भी दिया गया है। कल्चर में हो गया जैसे कि कोई आदमी अगर पूजा पाठ करता है, मंदिर जाता है, तो कोई मस्जिद जाता है, तो इस टाइप से उनका जो कल्चर है ये बचाए रखना। तो ये हमने देख लिया एक और मेन सा पॉइंट। अब यहाँ पे टॉपिक आता है लॉज फॉर द मार्जिनलाइज्ड। देखिए यहाँ पे बोला गया है कि जो गवर्नमेंट है वो लॉज बनाती है ताकि सभी कुछ सही ढंग से चल सके, साथ में जो सिटीजन्स है उनको प्रोटेक्ट किया जा सके। इसका मतलब है कि उनको पूरा फंडामेंटल उनका राइट मिले। यहाँ पे जैसे बताया गया है कि कुछ स्पेसिफिक लॉज और पॉलिसीज जैसे बनाती है गवर्नमेंट जो है उन ग्रुप्स के लिए, एक कंट्री में जो ग्रुप मार्जिनलाइज्ड है उनके लिए। जैसे वो पॉलिसी और स्कीम्स बनाने से पहले देखती है, ये सर्वे करा करके ये देखती है कि आखिर लोगों को किस चीज़ की परेशानी है।
और उसके बाद जो है उसको सॉल्व करने के लिए वो जो है उसे से रिलेटेड कुछ लॉज और पॉलिसीज़ बनाती है। तो इसका हम एक एग्जांपल लेते हैं एजुकेशन से रिलेटेड, ठीक है। तो देखो कोई अगर ट्राइबल एरिया या फिर कोई ऐसा जगह है जहाँ पर दलित पॉपुलेशन हाई है और वहाँ पर पढ़ाई की सुविधा अच्छी नहीं है, जैसे कि स्कूल हो गया, कॉलेज हो गया, ये सब अच्छा नहीं है, तो गवर्नमेंट वहाँ पर स्कूल कॉलेजेस बनवाएगी, इवन हॉस्टल्स बनवाती है। तो वहाँ पर क्या है ना कि उनको कुछ फैसिलिटीज़ दिया जाता है, जैसे कि बच्चे जो है स्कूल आएंगे तो उनको फ्री में खाना दिया जाता है, ठीक है, और ये बहुत सारी फैसिलिटीज़। और ये देने का वजह यही रहता है ताकि वहाँ पर जो बच्चे हैं वो स्कूल में आकर पढ़ सकें और एजुकेट हो सकें। एजुकेट होने से क्या होगा कि एक इनइक्वलिटी जो है ख़त्म हो जाएगा। मीन्स हम लोग देखते हैं कि अगर कोई समाज में जो कुछ ज़्यादा लोग हैं जो कि पढ़े हुए हैं और कुछ लोग हैं जो नहीं पढ़े हुए हैं, तो नहीं पढ़े वाले को लोग मार्जिनलाइज कर देते हैं। तो यहाँ पर जो मार्जिनलाइज है उनको मौका दिया कि आप और पढ़ो, जिससे कि ये जो इनइक्वलिटी है समाज में ये ख़त्म हो सके, ठीक है ना। इसी का एक रिलेटेड यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया है। ऐसे ही लॉ और पॉलिसी जो कि है, जो कि है रिजर्वेशन पॉलिसी। और देखा जाए तो ये जो पॉलिसी है ऐसे ग्रुप्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा है, बट हाँ इस ये जो है बहुत ज़्यादा विवादजनक भी रहा है, मतलब इसके प्रति बहुत ज़्यादा जो है बहस उठा है, बहुत ज़्यादा विवाद भी हुआ है। तो यहाँ पर हम देखने वाले हैं कि आखिर रिजर्वेशन पॉलिसी कैसे वर्क करता है। तो इसमें बताया गया है कि जो गवर्नमेंट है ना उनके पास शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स, फिर बैकवर्ड और मोस्ट बैकवर्ड कास्ट जो है इनका एक लिस्ट है। इसमें होता क्या है कि अगर कोई व्यक्ति, ठीक है, जैसे कि कोई स्टूडेंट हो गया, चाहे लड़की हो लड़का, या फिर कोई व्यक्ति जो कि गवर्नमेंट जॉब के लिए जा रहा है, तो वो वहाँ पर जाते हैं ना, वहाँ पर अगर वो अपना दिखाते हैं एक प्रमाण पत्र कि वो इस कास्ट से हैं, लाइक इन चारों कास्ट में से जो ऊपर दिए गए उनमें से हैं अगर, तब उन लोग को वहाँ पर रिजर्वेशन जो है उसका बेनिफिट मिलता है। अब आखिर रिजर्वेशन का बेनिफिट कैसे मिलता है? तो देखिए अगर मान लेते हैं कोई स्टूडेंट है या फिर कोई व्यक्ति गया है जो कि किसी एग्ज़ाम में गया हुआ है, तो वहाँ पर जो है सभी के लिए एक कट ऑफ मार्क होता है कि भाई 400 में से 300 नंबर लाओगे तो आप इसमें क्वालिफाई करोगे। तो यहाँ पर क्या होता है ना कि जो इन कास्ट से बिलोंग कर रहे होते हैं उनका 400 में से कुछ उनको छूट दिया जाता है, लाइक 400 में से अगर आप 200 भी ला दिए तब भी आपका हो जाएगा इसमें, ठीक है ना, आप क्वालिफाई हो जाएंगे। तो ये हो गया रिजर्वेशन पॉलिसी है, मतलब कि थोड़ा इनको बेनिफिट मिल गया उस चीज़ में। तो यहाँ पर मैं देखा कि आखिर जो रिजर्वेशन पॉलिसी है कैसे वर्क करती है। अब आगे दिया गया है कि आखिर जो गवर्नमेंट है उन्होंने और कौन-कौन से स्कीम जो है निकाले हैं, ठीक है। जैसे कि एक हो गया स्कॉलरशिप फॉर स्टूडेंट्स, इसमें होता है कि कुछ उनको बेनिफिट देना स्टूडेंट्स को, लाइक अगर कोई गांव है वहाँ पर जो है बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं तो वहाँ पर एक स्कूल बना देना सरकारी और बोलना कि बच्चों का फीस नहीं लगेगा, ठीक है। या फिर किसी और तरीके से कि अगर कोई बच्चा टेंथ पास कर गया तो उसको दस हज़ार रुपये दिए जाएंगे, तो उनको बेनिफिट देना, ठीक है, फाइनेंशियली भी उनको हेल्प करना। फिर यहाँ पर आता है स्पेशल पुलिस स्टेशन, जो कि मेनली होता है एससी और एसटी के लिए। इसके अंदर क्या है कि अगर इनसे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आता है ना इनको, तो ये वहाँ पर जाते हैं, जो कि प्रॉब्लम पे बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता है और जल्दी सॉल्व किया जाता है, ठीक है ना। उसके बाद आता है आपका कि scheme for girls in government schools. इसमें होगा कि गर्ल्स को जैसे कुछ सुविधा देते हैं, जैसे कि मैंने बोला था कि टेंथ या ट्वेल्थ पास करने पर कुछ जैसे रुपये देना, जैसे पहले था कि साइकिल दिया जाता था, तो इस तरीके से उन लोगों को भी जो है हेल्प करना, मोटिवेट करना, ताकि वो लोग भी जो है एजुकेशन जो है प्राप्त कर सके। तो ये था कुछ स्कीम्स इनके।
तो हम लोग यहाँ पर अब देख लेते हैं जो भी चीज़ें हमें बॉक्स में दिया गया है। तो यहाँ पर बताया गया है कि देखिए जो दलित है ना, इसका मीनिंग होता है ब्रोकन, या फिर एक तरीके से आप कह सकते हो जो लोग को बहुत ज़्यादा दबाया गया हो। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि देखिए जो भी ऐसे कास्ट वाले लोग थे जिनको डिस्क्रिमिनेट किया गया था, ठीक है ना, वो सारे कास्ट वाले लोगों ने जो है खुद ही अपने आप को ये टर्म दिया, एक नाम दिया दलित्स। इसका क्या मतलब हुआ? ब्रोकन। तो अब यहाँ पे हमें एक पोएम दिया गया है जो कि लिखा गया है शौर्य बाई के द्वारा, जो कि पत्नी है एक भक्ति पोएट जिनका नाम है चोखा मेला। ये फोर्टीन सेंचुरी की बात की जा रही है महाराष्ट्र की, और यहाँ बताया जा रहा है कि ये लोग जो है ना ये महर कास्ट से बिलोंग करते हैं, जो कि उस वक्त में अनटचेबल्स जो है कंसीडर किए जाते थे, माने जाते थे। तो यहाँ पर ये जो पोएम आप पढ़ सकते हैं, इसमें ये कहना चाह रही है कि आखिर सभी लोग जो है वो एक तरीके से पैदा होते हैं, तो आखिर कोई व्यक्ति जो है वो ज़्यादा प्योर कोई कम प्योर कैसे हो सकता है। मतलब यहाँ पर ये एक और बात हो सकता है कहना चाह रही हूँ, जिसमें बोल रही हैं कि किसी व्यक्ति को जो है अलग ढंग से काम करने को कि तुम ये काम नहीं कर सकते हो, किसी को नॉलेज हो गया, ठीक है, या फिर कुछ और जो भी उन्हें फैसिलिटीज़ नहीं दी जाती है, कुछ काम उन्हें नहीं करने दिया जाता है। तो ये ऐसा नहीं है कि ये नेचर में ही ऐसा है, मतलब कि नेचर ही ऐसा नहीं करती है, बल्कि ये जो है सभी किसके द्वारा किया जा रहा है, तो मनुष्य के द्वारा, उनके माइंड की वजह से। मतलब यहाँ पर नेचर में ऐसा कुछ नहीं है, ये सिर्फ लोगों ने ऐसा विचार एक बना के रखा है। तो यही सिंपली कहना चाह रही हैं, जब सभी लोग एक तरीके से पैदा होते हैं तो आखिर किसी व्यक्ति को ज़्यादा शुद्ध, मतलब कि किसी को बोला जाता है कि, अ, जैसे टेंपल जाने वाले को बोला जाता है कि ये शुद्ध माने जा रहे हैं, वही जो है अनटचेबल्स को बोला जाता था कि ये अशुद्ध है, ये लोग टेंपल नहीं जा सकते। तो यही बात है कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है जब सभी लोग एक तरीके से पैदा होते हैं, तो यहाँ पर ये जो डिस्क्रिमिनेशन है ये क्यों किया जा रहा है। तो ये इनका एक क्वेश्चन उस समय इन्होंने किया था इस पोएम के द्वारा। तो आशा करूँगा कि आप इसको समझ गए होंगे। अब हम लोग चलते हैं इसके नेक्स्ट टॉपिक में। तो यहाँ पे टॉपिक आता है protecting the rights of Dalits and Adivasi. तो जैसे कि कुछ देर पहले हमने देखा था कि जो गवर्नमेंट है उन्होंने कुछ पॉलिसीज़ बनाए थे ताकि ये लोग भी आगे बढ़ सके, ठीक है, इनको भी मौका मिल सके कुछ करने का। इसके साथ बोला गया कि कुछ लॉज भी बनाए गए हैं, वो इसलिए ताकि इन लोगों को जो है बचाया जा सके कि इनके साथ कहीं डिस्क्रिमिनेशन ना हो या फिर इनको मार्जिनलाइज ना किया जाए। तो यही बोला जा रहा है कि एग्जाम्पल देकर कि देखिए जकमलगुर जो है एक गांव है जहाँ पर हर पाँच साल पे जो है एक बड़ा सा त्यौहार होता है, इसके अंदर जो प्रीस्ट है मीन्स पुजारी आप कह सकते हो, वो आते हैं लगभग बीस नेबरिंग विलेज से, मतलब कि बीस आसपास के विलेज से आते हैं उस गांव में। फिर वहाँ पर स्टार्टिंग में क्या होता है ना कि जो दलित हो गए, ठीक है, वो लोग उनके पैरों को धोते हैं और जो है उस पानी से वो स्नान करते हैं। उसमें भी ये काम किसको दिया गया था, तो रथनाम के फैमिली को। मतलब कि नहीं हुआ कि दलित में भी बोला गया कि आप दलित में भी ये लोग ऐसा काम करेंगे, और भी दलित कुछ काम करते होंगे बट उनको ये काम दे दिया गया। अब रथनाम के फैमिली में जो रथनाम के पापा थे, उनके जो दादा थे, वो सभी ये काम किए हुए थे। तो आ, मतलब नहीं हुआ कि प्रथा टाइप में बना दिया गया था कि आपको ये काम करना है। फिर यहाँ क्या है कि इन लोगों को कभी भी जो है दलित वो जो भी होगा, ठीक है, उन लोगों को कभी भी टेम्पल में नहीं घुसने दिया गया।
नाउ यहाँ पे कहा जा रहा है कि रतनाम का इस साल जो है टर्न था, मतलब उनकी बारी थी ये काम करने का, लेकिन रतनाम जो थे वो 20 साल के थे और इंजीनियरिंग कर रहे थे, तो उन्होंने मना कर दिया कि नहीं मैं नहीं करूँगा। मतलब कि देखिए पढ़ाई कर रहे थे तो उनको ज्ञान हो गया था कि यार ये सब चीज़ क्या है, ये सब चीज़ एकदम मतलब गलत है, तो उन्होंने मना कर दिया। जैसे उन्होंने मना किया तो जो अपर कास्ट वाले लोग थे वो एकदम शौक में आ गए। वो बोल रहे हैं कि तुम्हारी इतनी हिम्मत, मीन्स अपर कास्ट का पावरफुल बोला गया है, ठीक है, वो लोग बोल रहे हैं कि तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुमने मना कर दिया। तो यहाँ पर जो है ना, जो भी दूसरे दलित थे वो भी डर गए, क्योंकि जो भी दलित सब थे ना वो इन्हीं के जो ज़मीन हो गए, पावरफुल जो कास्ट वाले लोग थे उनके ज़मीन पर काम किया करते थे, तो उनको भी डर लगा कि कहीं हो सकता है कि हमसे हमारा काम ना छीना जाए। तो यहाँ पर जो है ना, अब जो पावरफुल कास्ट वाले लोग थे वो बोलते हैं कि देखो तुम ऐसा करोगे तो भगवान जो है तुमको माफ़ नहीं करेंगे, मतलब कि तुमको सज़ा देंगे। अब यहाँ पर रतनाम बोलते हैं कि जब किसी भी एक भी दलित को जब टेंपल में आप एंटर तक करने नहीं दिए तो आप कैसे बोल सकते हो कि भगवान जो है हमें सज़ा देंगे, मतलब भगवान के पास आप जाने तक देते नहीं हो और आप बोल रहे हो कि भगवान हमें सज़ा देंगे। ठीक है, अब ऐसा बात होता है तो जो पावरफुल कास्ट वाले लोग हैं ना वो बोलते हैं कि देखो, वो सारे दलित को बोलते हैं कि देखो तुम लोग जो है रतनाम जो है, ठीक है, इनके फैमिली और इनसे जो है आप लोग बात नहीं करोगे और इनसे कोई भी काम नहीं करवाओगे। जैसा कि आप सेकंड लाइन में देख सकते हो लिखा हुआ है ostracise him and his family. Ostracise का मतलब होता है बहिष्कार करना, मीन्स बाइकआउट, कि उनके फैमिली उनका बाइकआउट करो, उनसे कुछ भी चीज़ लेना देना नहीं। अब कहा जा रहा है एक रात जो है इनके घर में जो है आग लगा दिया गया था। ये जो है अपनी माँ के साथ वहाँ से बच निकलने में सक्षम रहे, हो सकता है कि कोई और उस समय उनके घर में ना हो। फिर ये जो है भागते हुए चले गए एक लोकल पुलिस स्टेशन में, जहाँ पर उन्होंने जो है schedule caste and schedule tribe prevention of atrocities, ठीक है, एक्ट के तहत जो है केस फाइल किया, एक्ट 1989 के तहत। तो उसमें उन्होंने यही लिखा कि कैसे उनको मारने की मतलब ये कोशिश की गई। तो जब ऐसा हुआ ना तब देखो पुलिस का भी ध्यान चला गया, पुलिस के साथ जो है मीडिया वाले मतलब न्यूज़ वाले जो है, जो कि जर्नलिस्ट हो गए, उन सब का भी ध्यान गया। उनका ध्यान गया तो उन्होंने उसके बारे में लिखना शुरू किया कि देखिए ऐसा ऐसा इस गाँव में हो रहा है। तो इस तरह करते हुए जब केस पूरा हुआ तो लास्ट में जो है ना, जो कह सकते हो डिसीजन आया, उसमें ये हुआ कि इस प्रथा को, ये जो प्रथा चलते आ रहा था कि हर पाँच साल पे बड़ा फेस्टिवल होगा, इसमें ऐसे ऐसे करना है, ये सबको बंद कर दिया गया। तो जैसे ही ये पूरा ख़त्म होते ही वापस अपने गांव चले गए, लेकिन वहाँ पर इनको फिर भी इतना ज़्यादा ऑस्ट्रेसाइज किया गया कि ये जो है उस गांव को छोड़कर दूसरे चले गए। तो देखा जाए तो यहाँ पर ये एक्शन ले सकते थे, बट इन्होंने नहीं लिया, ये चले गए दूसरे गांव में, ठीक है। तो ये उनके ऊपर डिपेंड कर रहा था। ना यहाँ पे अब आ रहा है टॉपिक कि आखिर जिस एक्ट के तहत जो है इन्होंने केस फाइल किया था उस एक्ट की शुरुआत कैसे हुई। तो यहाँ पे ये जो एक्ट है, the schedule caste and the schedule tribes prevention of atrocities, atrocities का मतलब होता है अत्याचारों को, ठीक है। तो अत्याचार को प्रिवेंट करने के लिए एक्ट बनाया गया 1989 में। नहीं, क्वेश्चन आपके दिमाग में आ सकता है कि हमने पिछले वीडियो में जो है देखा था पार्ट वन में कि आर्टिकल 15 और आर्टिकल 17 के बारे में, जो कि बेसिकली ये बोल रहे थे कि अनटचेबिलिटी जो है ये सब खत्म होगा, ठीक है, सबको उनके राइट मिलेंगे और डिस्क्रिमिनेट किसी को नहीं करना है। तो जब वो एक्ट लगा ही था तो उसके बाद ये एक्ट क्यों लगा? मैं एक चीज़ और क्लियर कर दूँ, जो आर्टिकल 15 और 17 है वो 1949 में लागू हुआ था और ये जो एक्ट है ये 1989 में, मतलब उसके बाद लागू हुआ। तो सिंपली कहा जाए तो आर्टिकल 15 और 17 में सही से जो है लोगों ने उसका फॉलो नहीं किया, इस वजह से ये एक्ट को लाया गया।
तो इस एक्ट को लाने का वजह देखिए बताया गया है कि नाइनटीन सेवेंटी और नाइनटीन एटीज़ के वक्त में जो है एजर्टिव दलित ग्रुप्स, मतलब एजर्टिव मतलब कि एक ऐसा ग्रुप हो गया या फिर कोई ऐसा व्यक्ति जो कि एक पॉइंट ऑफ व्यू रखा हुआ था, मतलब अपना एक एम रखा हुआ है कि भाई इस चीज़ को उसका एक हक उसको चाहिए, तो वो आए खड़े होकर, ठीक है, उन्होंने डिमांड किया नया लॉ के लिए। अब आखिर किस टाइप का लॉ, तो ये बताया गया है कि देखिए आर्टिकल 15 और 17 के तहत बोला गया था कि डिस्क्रिमिनेट ये सब नहीं करना है, बट फिर भी सोसाइटी में, समाज में एक छुपे तौर पर जो है इनके साथ गलत हो रहा था, लाइक मेंटली हो गया, गांव में हो गया, जैसे कहीं पर मेंटली इनके साथ टॉर्चर करना, या फिर कुछ और वजह से ये बोल रहे थे कि हमको अब भी ऐसा किया, हमारे साथ किया करवाया जा रहा है, ठीक है, हम लोग प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, मतलब उनके साथ अब भी गलत हो रहा था। तो इसी पे वो बोलते हैं कि नहीं इसको सही करना है। तो यहाँ पर ये जो है डिमांड करते हैं कि अगर कोई आदमी लाइक कुछ एक्टिविटीज़ को बताते हैं कि कुछ आदमी हमें ऐसा ऐसा करने के लिए बोलते हैं जो कि गलत है, तो हमें ऐसा एक लॉ बना के दो कि अगर कोई आदमी ऐसा हमें करने के लिए बोले तो उसके ऊपर कार्रवाई हो, उसको सज़ा मिले, मतलब गलत करने पर, ठीक है। तो इसी तरीके से जो है ना आपके जो आदिवासी पीपल हो गया वो भी नाइनटीन सेवेंटी और नाइनटीन एटीज़ के बीच में जो है इसी तरह ऑर्गेनाइज होकर आना, उन्होंने भी बोला कि उनको इक्वल राइट चाहिए और उनके साथ ये जो गलत गलत हो रहा है ना इसको ख़त्म करना है। तब जब इनकी बात सुनी गई ना तो इस एक्ट में एक लंबा सा लिस्ट बना क्राइम का, मतलब कि इनके साथ क्या-क्या गलत होता था। तो जब देखा गया तो उसमें ऐसे ऐसे क्राइम्स थे जो कि बहुत हॉरिबल थे। नहीं बोलते हैं कि और कुछ काम लोग ऐसे करते हैं जो बोलते हैं कि भाई मतलब इतना ज़्यादा भी कोई आदमी ख़राब हो सकता है, तो वही हो गया कि उनके साथ बहुत ज़्यादा गलत हुआ करता था। तो उसका पूरा देखा गया, ठीक है, लिस्ट मैंने क्या कोई आदमी ऐसा करता है तो उसको ये ये सज़ा मिलेंगे, सब चीज़ को पूरा बनाया गया। तो यहाँ पे जो एक्ट है ना ये सिर्फ क्राइम को नहीं दर्शाता है, बल्कि ये दर्शाता है कि आखिर लोग जो है कितना गलत कर सकते हैं, मतलब कि समाज में किसी के साथ कितना गलत हो सकता है, लोग कैसे थिंक कर सकते हैं, कैसा किसी हरकत को कर सकते हैं। तो जैसे कि होता नहीं है, बहुत सारे क्राइम होते हैं तो वही हम लोग सोचते हैं कि भाई कितना ख़राब हुआ उसके साथ, तो वही बताया जा रहा है कि ऐसे ऐसे चीज़ भी हो सकते हैं। तो इसी पे गवर्नमेंट ने देखा कि इस चीज़ को और बोला कि अगर ऐसा वापस से होता है तो उन उन व्यक्ति पे जो है मतलब कि कार्रवाई की जाएगी, उनको पनिश की जाएगी। तो यहाँ तक हमने देख लिया कि हॉरेबल चीज़ उनके साथ होते थे, अब आखिर क्या-क्या चीज़ होते थे और उस पर क्या-क्या कार्रवाई होगी उसका भी कुछ यहाँ पर थोड़ा सा बताया गया, ठीक है, ब्रीफ में, जो कि हो गया act distinguishing several levels of crime, ठीक है। तो उसको हम यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पर मैं आपको फ़ोटो जो है बुक का एक दिखा देता हूँ। तो यहाँ फर्स्ट में आता है आपका मोड्स ऑफ ह्यूमिलाइजेशन। इसका मतलब हो गया ह्यूमिलाइजेशन का मतलब कि किसी चीज़ का निंदा करना, मतलब डिसरिस्पेक्ट, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, physically horrific and morally reprehensible. इसका मतलब है कि मोरली मतलब कि जो सोसाइटी में जो चीज़ नहीं अपनाया गया है, मतलब जो चीज़ गलत माना गया उसको परफॉर्म करना। लाइक देखिए यहाँ पर बोला गया, वन नंबर में बोला गया है कि अगर कोई व्यक्ति फोर्स करता है किसी भी शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब के मेंबर को कि वो जो है कोई चीज़ ड्रिंक करे या फिर कुछ ऐसा खाए जो कि खाने योग्य नहीं है चीज़, ठीक है ना, और मतलब कि जो बोलते नहीं ख़राब सब्सटेंस को भी, तो उनके ऊपर कार्रवाई होगी। अब यहाँ पर देखिए सेकंड नंबर नहीं दिया, डायरेक्ट थर्ड नंबर दिया है, तो सेकंड नहीं नंबर नहीं दिया है तो इसका रीज़न तो मैं नहीं बता सकता हूँ श्योरली, बट हो सकता है कि जो फर्स्ट है उसी से सेकंड जो है मिलता जुलता हो या फिर किसी और रीज़न से। तो थर्ड यहाँ पर दिया गया, इसको हम देख लेते हैं। इसमें बोला गया है कि किसी व्यक्ति के जो कपड़े हैं उसको नहीं निकालना है, मीन शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स के लोगों का, और उनके ऊपर किसी भी टाइप से पेंट नहीं करना है फेस पे, मतलब कि ये होली का बात नहीं कर सकते हैं, मतलब दूसरा जैसे बोलते नहीं है कि डिसरिस्पेक्ट करते हुए कोई मुंह काला कर देता है ये सब, तो वो सब नहीं करना है, ठीक है। नाउ यहाँ पर आता है सेकेंडली में आपका जो कि the actions that disposes Dalit and Adivasi of their meagre resource और which force them into performing slave labour, मतलब कि उनका जो रिसोर्स है उस पर उनका हक ना देना और उनको जो है फोर्स करना लेबर के लिए, मतलब कि उनका ज़मीन है उसको छीन लेना, उनका हक ना देना या फिर किसी चीज़ को यूज़ करने ना देना, तो इस चीज़ के ऊपर भी कार्रवाई होगा, ठीक है। इसमें आपका फोर नंबर में दिया गया है कि अगर कोई इनका ज़मीन जो है ऑक्यूपाई कर लेता है, ठीक है, और मतलब उनको कल्टीवेट करने नहीं देता है या फिर उसको छीन लेता है, तब उनके ऊपर कार्रवाई होगा। या फिर किसी शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के मेंबर को जो है उनका जो ज़मीन जो है बिना उनके आज्ञा के जो है किसी और को दे देना, मतलब कि उनको वहाँ से हटाकर किसी और काम के लिए यूज़ करना, तब भी जो है यहाँ पर उनके ऊपर कार्रवाई होगी। तो ये हमने देख लिया। इसके बाद लिखा हुआ है कि कुछ अनदर लेवल पे भी आते हैं, like crime against against Dalit and tribal women, ठीक है। इसमें होगा कि अगर कोई दलित या ट्राइबल वुमेन के साथ कुछ गलत करता है तो उसके ऊपर कार्रवाई होगी, ठीक है। वही इसमें इलेवन एजॉल्ट में ही बताया गया। तो देख सकते हो कुछ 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 छोड़ दिया गया बीच में, मीन्स कुछ ही एग्जाम्पल टाइप में आप बोल सकते हो कि यहाँ पर हमें दिया गया है। तो ये हमने इसको देख लिया, ठीक है ना। इसके आगे के टॉपिक्स को देखते हैं। तो यहाँ पे कुछ बॉक्सेस में दिए गए, इनको भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर आ रहा है पहले कबीर के बारे में। ये देखिए जो कबीर है उनके पोएम्स को हमने बहुत जगह देखा भी होगा, पढ़ा भी होगा, हमारे बुक्स में भी होंगे। तो यहाँ कहा जाए कि जो कबीर है ये फिफ्टींथ सेंचुरी के पोएट और वीवर है। वीवर मतलब कि बुनकर, और ये जो है बिलोंग करते हैं भक्ति ट्रेडिशन, मतलब कि भगवान जो है उनको मानना, उनको उनकी बातों को फैलाना, ये सब, ठीक है, मतलब उसमें बिलीव करना। लेकिन ये जो है रिचुअल ऑफ प्रीस्ट, मतलब कि पुजारी हो गए, इनसे फ्री मतलब बोलते थे मानने के लिए, मतलब कि जो भी उस समय रिचुअल्स हुआ करते थे कुछ कुछ बहुत अजीब हुआ करते थे, जैसा कि हमने जस्ट अभी कुछ देर पहले ही देखा था, ठीक है ना। तो यही इस चीज़ बोलते थे कि भगवान पे बिलीव करो बट एक फ्री इंसान की तरह, ये सब रिचुअल्स पर प्रीस्ट पे मत करो। तो इसी में ये बोलते हैं कि इनका जो पोयम है ना, ठीक है, यह मेनली उस पोयम में टारगेट करते हैं ऐसे पावरफुल लोगों को जो कि किसी दूसरे व्यक्ति को जो है जस्टिफाई करते हैं, उसको आइडेंटिफाई करते हैं, ये देख कर के आखिर वो किस कास्ट का है। अगर वो छोटे कास्ट कर रहा था तो वो जो है उसको बोलते हैं कि मतलब एक नहीं होता है उसका एबिलिटी को बांध देना कि ये आदमी ज़्यादा कुछ नहीं कर पाएगा, उसको एक सीमा तक मतलब बांध देना। लेकिन यहाँ पर ये बोलते हैं कि सभी लोग जो है एक समान होते हैं, जो अगर कुछ चीज़ को पाना, लाइक हायर या डीपर नॉलेज कह लो, वो सब कोई जो है गेन कर सकता है। उसके बाद जो है आंतरिक एक बोलते हैं ना सुख टाइप में, ठीक है, मोक्ष भी बोलते हैं जिसको बोलते हैं अंदर का फ्रीडम, वो भी सब कोई पा सकता है। और इसी तरह ये बोलते हैं इनका जो पोइट्री है ये फोकस करता है ह्यूमन लेबर पर, ठीक है, उनके लेबर पर। जैसे कि सभी लोग जो काम करते हैं सब चीज़ की रिस्पेक्ट करना चाहिए, जैसे कि चाहे कोई वीवर हो, ठीक है, पॉटर हो, या फिर कोई महिला हो जो कि पानी को लेकर जा रही है, तो सभी तरह के काम का जो है रिस्पेक्ट करना चाहिए। और इस जो लेबर वर्ड है इसे पूरे यूनिवर्स को डिफाइन करना चाह रहे हैं, क्योंकि इसमें बोलना चाह रहे हैं कि सभी चीज़ कुछ ना कुछ काम में है, सभी चीज़ कोई ना कोई काम करती है, तो सभी चीज़ का रिस्पेक्ट हमें करना चाहिए। वही यहाँ पर जो है इनका जो मैसेज है ना, ये करेज करता है, ये इंस्पायर करता है आजकल के लोगों को, मतलब ये रिस्पेक्ट का, इक्वलिटी का मैसेज, ठीक है। जो भी मार्जिनलाइज ग्रुप होते हैं वो इनके पोएम्स को जो हो गया, ठीक है, उसको बोलते हैं। जैसे कभी भी वो अगर कोई मूवमेंट करते हैं किसी चीज़ को, जैसे कि यूपी, राजस्थान, पंजाब, मध्य प्रदेश, बंगाल, गुजरात, ठीक है, बिहार में भी ऐसा बोला जाता है, क्योंकि ये सिंपली क्या बताना चाह रहे थे कि सभी लोग इक्वल है, सभी लोग जो करना चाहते हैं सबका काम जो है उसका सबका रिस्पेक्ट करो। तो ये हो गया हमारे कबीर के बारे में। अब आगे के कुछ बॉक्सेस उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो कबीर हैं ये फिर से प्रीस्ट मीन्स जो पुजारी और पंडित जी को हम लोग कहते हैं उनसे पूछ रहे हैं कि आप लोग खुद एक बार सोचिए कि आखिर अनटचेबिलिटी आया कहाँ से। मतलब कि वो बोलते हैं कि आप इसको दिल से सोचो, ऐसा नहीं कि कहीं पर जो स्क्रिप्चर्स हो गए उसके अंदर लिखा हुआ है उसको नहीं, क्योंकि आप खुद सोचिए कि जब सभी लोग एक समान पैदा होते हैं और इवन दुनिया में जो भी चीज़ बनती है वो किसी न किसी ने उसको छू कर जैसे बनाते हैं, चाहे वो घड़ा हो या फिर कोई आदमी अगर फसल उगा रहा है तो भी उसको छूता है फिर उसको रोपता है तभी ना वो उगता है बाद में जाकर। तो ये कहा जा रहा है कि जब सब कुछ जो छुआ किसी के द्वारा जाता ही है तो ये अनटचेबिलिटी का बात कहाँ से आ गया कि किसी लोगों को बोला गया कि वो छुआ छूत है उनसे दूर रहो, ठीक है। तो ये यहाँ पर भी कहते हैं ये कि जो लोग बोल रहे हैं ना अनटचेबल्स को, उनको बोलते हैं कि आ, उनको एक दायरे में बांध देना कि ये इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते हैं, एक लो लेवल पर उनको देखना। तो इस चीज़ को जो है मतलब जो कबीर हैं वो एक अलग सा मीनिंग देते हुए कहते हैं कि अनटचेबिलिटी मीन्स एक highest level human beings can achieve, मतलब ह्यूमन बींग्स जिस लेवल को अचीव कर सकते हैं उसका हाईएस्ट। लाइक इस चीज़ को आप समझो, गोकू अगर आप देखे होंगे ड्रैगन बॉल जी, तो उसमें देखते होंगे कि वो और ज़्यादा हाई लेवल पे जाते रहता है। वैसे ही समझ लो इसको भी थोड़ा समझने के लिए कि आज जो ह्यूमन बींग जिस हाई लेवल पे जा सकता है वो जो है कौन है, तो अनटचेबल्स हैं, ऐसा वो कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसको भी हमने देख लिया, हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को देखते हैं। तो देखो यहाँ पे आता है topic the scourge of manual scavenging. Scourge मतलब हो गया कलंक, मीन्स हाथ से मैल उठाने का कलंक है। देखो यहाँ पे मैनुअल स्कैवेंजिंग का मतलब हो गया कि जब कोई व्यक्ति जो है कभी ह्यूमन या फिर एनिमल जो है एक्सक्रीटा या फिर उसको कहो वेस्ट, उसको उठाता है, जैसे झाड़ू हो गया, टिन प्लेट हो गया, फिर उसको बास्केट में रख कर कहीं दूसरी जगह ले जाकर फेंकता है, तो इसको हम लोग बोलते हैं मैनुअल स्कैवेंजिंग। इसमें देखिए क्या है कि ये जो वर्क है ना मेनली कौन करते थे, तो वुमेन हो गए, दलित वुमेन और यंग गर्ल्स। जब आंध्र प्रदेश बेस्ड सफाई कर्मचारी आंदोलन से पूछा गया, जो कि एक ऑर्गेनाइजेशन है उनसे, ठीक है, तो उन्होंने बताया कि ये जो दलित कम्युनिटी है ना ये एम्प्लॉयड मतलब ये वर्क करते हैं, एक तरीके से उनका जॉब लगता है इसमें, ठीक है, जिसमें ये काम करते हैं। और वह लगभग जो है 26 लाख प्राइवेट और कम्युनिटी ड्राई लैट्रिन जो है उसको साफ़ करते हैं। देखो ड्राई लैट्रिन का मैं ज़्यादा तो नहीं जानता, बट इतना पता है कि जिसमें वाटर का यूज़ नहीं किया जाता, लाइक मीन्स एक पिट, एक गड्ढा सा बना दिया गया, ऊपर जो है लैट्रिन का बना दिया गया, उसमें व्यक्ति जाता है लैट्रिन करता है, बट वहाँ पे मेनली वाटर का यूज़ नहीं होता है, ठीक है। नाउ यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो मैनुअल स्कैवेंजिंग है ना, इसमें बहुत खतरा भी रहता है, क्योंकि जो व्यक्ति ये काम वो कर रहा होता है वो जब एक्सक्रीटा मीन्स ये जो ह्यूमन और एनिमल वेस्ट हो गया ना उसके पास में रहता है, तो उसको बहुत अलग अलग खतरे होने के चांसेस होते हैं, जैसे कि उसके आइज़ हो गए हैं, ठीक है, फिर स्किन हो गया, रेस्पिरेटरी हो गया, फिर उसके पेट से संबंधित जो भी हो गया, इंटेस्टाइन से संबंधित जो भी चीज़ हो गया, मतलब कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने की संभावना रहती है, क्योंकि उसके किससे तो जो गैस होता है ना उस उसके वजह से। तो यहाँ पर यही बोला जा रहा है कि ये जो व्यक्ति काम क्या करते हैं ये लगभग जो है दो सौ रुपये पर डे का लेते हैं, जो कि म्यूनसिपालिटीज़ में होते हैं। वही जो आदमी प्राइवेटली काम करते हैं उनको इससे भी कम मिलता है। तो इसी के ऊपर जो है ना देखा गया कि जो आदमी ये काम करते थे ना उनको अनटचेबल्स लोग बोलते थे, मतलब जो भी ये काम, जैसे कि हमने देखा कि अनटचेबिलिटी को हटा दिया गया, बट फिर भी जो आदमी ये काम किया करते थे दलित में, उनको लोग अनटचेबल्स बोलते थे, उनसे दूर रहना, ठीक है, उनको बहुत सारे फैसिलिटीज़ नहीं देना। जैसे यहाँ पे बोला गया है कि जो गुजरात के जो पार्ट है country, the Bhangis in Gujarat, Fakirs in Andhra Pradesh, ठीक है, सिक्किलियर्स इन तमिलनाडु, ये ऐसे जगह है जहाँ पर ये बोलते हैं कि यहाँ पर अनटचेबल्स हैं, ठीक है। जैसे कि ये बोला जाता है कि ये जो अनटचेबल्स इनको ये लोग बोलते हैं उनको विलेज से भी थोड़ा सा अलग रखा जाता है, मीन्स मतलब कि विलेज में ही बट थोड़ा सा उनसे लोगों से मेनली अलग, और उनको टेंपल में भी जाने नहीं दिया था और वाटर का फैसिलिटी सब भी नहीं दिया था। तो देख सकते हैं कि जो आदमी ये काम करते हैं उनको भी अनटचेबल्स की तरह रखा जा रहा था, बल्कि जो कि पहले से ही बोला जा रहा है कि अनटचेबिलिटी को ख़त्म कर दिया गया, बट फिर भी लोग वैसा इनके साथ बिहेव कर रहे थे। इसी चीज़ को देखते हुए सरकार ने एक एक्ट पास किया, employment of manual scavengers and construction of dry latrines prohibition act. इसमें क्या था कि प्रोहिबिट कर दिया गया था कि कोई भी मैनुअल स्कैवेंजर्स को जो है नहीं एम्प्लॉय करना है, मतलब उनको जॉब पे नहीं रखना है, और कंस्ट्रक्शन जो है ड्राई लैट्रिन का इसको हटा देना है, क्योंकि ड्राई लैट्रिन का कंस्ट्रक्शन के वजह से ही जो है उनको जॉब पे रखना पड़ रहा था, जिससे कि वो लोग हाथों से साफ़ सफाई कर रहे थे और उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी। जैसे हम लोग देख सकते हैं हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम था। अब ऐसा नहीं है गवर्नमेंट उनको जॉब पर ही नहीं रखना चाहिए, बल्कि गवर्नमेंट बोल रही है कि आपको काम करना है, साफ साफ़ सफाई या किसी और चीज़, कोई भी काम, नॉट ओनली साफ़ सफाई, वो कुछ भी अच्छा कर सकते हैं, तो आप उसको कीजिए, बट ये काम नहीं होगा क्योंकि इनसे उन्हीं का हानि हो रहा था, उनका हेल्थ ख़राब हो रहा था, ठीक है ना। तो इसी पे ऊपर फिर बताया गया है कि 2003 में जो सफाई कर्मचारी का आंदोलन हो गया, फिर 13 अदर जो ऑर्गेनाइजेशन थे, फिर इवन जो सेवन स्कैवेंजर्स थे जो लोग ये काम करते थे, उन्होंने पीआईएल फाइल किया, मतलब कि उन्होंने रिपोर्ट ही दर्ज किया सुप्रीम कोर्ट में कि देखिए एक पिटीशन साइन करके, देखिए अभी भी पिटीशन मतलब है कि एक तरह से साइन करना लोगों को मिला करके, जिसमें वो कुछ अपनी बात को रखते हैं। उन्होंने बोला कि ये जो चीज़ आपने बंद किया ये अब भी चलता आ रहा है। और इसका एग्जांपल आप देखोगे रेलवेज़ के भी काम में ऐसा होता है कि वहाँ पर भी ये जो आदमी सबको मतलब बुलाया जाता है जो कि हाथों से इस गंदगी को साफ़ करें।
तो जब कोर्ट ने ये चीज़ को सुना तो उन्होंने बोला कि आखिर इस चीज़ में ऐसा क्या है, मतलब इसका पता लगाने के लिए। इवन जो है ये लोग कहते हैं कि 1993 जो है इसके बाद से, मतलब जो लॉ लगा था उसके बाद से ये और ज़्यादा बढ़ गया है इनका संख्या, मतलब घटना चाहिए था, बंद करने के लिए बोला गया था लेकिन और बढ़ गया है। तब जो है कोर्ट बोलती है डिपार्टमेंट को, मिनिस्ट्री को कि आप जो है इस पर देखिए कि आखिर ये क्यों हो रहा है और छः महीने के अंदर इसका पूरा एक निष्कर्ष निकालिए आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। उसके बाद फिर जो है सब पता करने के बाद, मतलब इसको देखने के बाद ये एक और फिर से जो एक्ट लगाया गया, provision of employment as manual scavengers and their re rehabilitation act came in force on six December two thousand thirteen, मतलब 2013 में इसको वापस अप्लाई किया गया। इसका रीज़न यही था कि लोग ये काम को ना करें क्योंकि इस काम से उनका हानि हो रहा था, कोई और काम करे बट इस काम को ना करे और ड्राई लैट्रिन्स भी ना बने जिससे कि मतलब ऐसे काम को करना पड़ जाए, तो वापस इसको बंद कर दिया गया। तो यहाँ पे टॉपिक आता है Adivasi demands and the 1989 act. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान से सुनिएगा। इसमें कहा जा रहा है कि 1989 जो है इस एक्ट के हिसाब से जो आदिवासी जिस जगह पर रहते हैं, जैसे जिस फॉरेस्ट में रहते हैं, तो वहाँ पर कोई और व्यक्ति आकर के उनको ज़बरदस्ती वहाँ से नहीं हटा सकता है, ठीक है। तो इसी तरह देखा जाए तो पिछले चैप्टर में देखा था कि आदिवासी सबको वहाँ से जहाँ पे वो रहते थे वहाँ से हटा दिया गया था, तो इस एक्ट के हिसाब से उनको पनिशमेंट मिलनी चाहिए थी, ठीक है, वही यहाँ पर बुक में लिखा गया। अब मिली नहीं मिली वो नहीं बताया गया। नाउ सेकेंड थिंग ये कि अगर कोई व्यक्ति जो है ज़बरदस्ती आके कब्जा कर भी लेता है और आदिवासियों को वहाँ से निकाल भी देता है, तब जो है गवर्नमेंट और ये कॉन्स्टिट्यूशन कहती है कि अगर कोई और व्यक्ति जो कि नॉन ट्राइबल पीपल है वहाँ से आके उनको हटा देता है और ज़मीन को बेच भी देता है, तब भी उस ज़मीन को वापस गवर्नमेंट किसको करेगी, तो ट्राइबल पीपल्स को, ठीक है ना। यहाँ पर अब बोला जा रहा है जो सी के जानू है जो कि एक एक्टिविस्ट है, आदिवासी एक्टिविस्ट। एक्टिविस्ट का मतलब है कि जो अगर कोई भी प्रॉब्लम के ऊपर किसी भी चीज़, कोई भी नियम अगर लिया है तो उस चीज़ के ऊपर ध्यान देते हैं। तो उन्होंने ये कहा कि जो सरकार है ना, जो कि इंडिया में अलग अलग स्टेट की है, उन्होंने जैसे कि नियम तो ये बना दिया गया, बट वही सरकार जो है इसका एक तरीके से थोड़ा इसका उल्लंघन, हल्का वॉयलेट कर रही है। वो कैसे? तो वो कहते हैं कि ये जो अलाउ कर कर देती हैं कुछ नॉन ट्राइबल लोगों को जो कि वहाँ पर जाते हैं फॉरेस्ट में और वहाँ से लकड़ियाँ काटते हैं लाइक पेपर्स बनाने के लिए या फिर कुछ और लकड़ी के फर्नीचर से बनाने के लिए। तो खुद आप सोचिए जब फॉरेस्ट में जाके ये लकड़ी काट ही लेंगे तो आखिर ट्राइबल पीपल्स को वहाँ से जाना पड़ जाएगा। तो एक तरीके से यही कहते हैं कि एक तो ये रीज़न हो गया जिससे ट्राइबल पीपल्स वहाँ से उनको जाना पड़ जाता है। दूसरा ये कि वो बोलते हैं गवर्नमेंट की रिजर्व्ड है ये चीज़ और ये सेंचुरीज़, ठीक है, ये प्लेस को कहते हैं, और इस वजह से वहाँ से उनको निकाल दिया जाता है ट्राइबल पीपल्स को, लाइक कि ये रिजर्व्ड है सेंचुरीज बनाने के लिए, यहाँ पे एनिमल्स इन सबको रखना है ये सब। तो यही बात है कि ये वजह देकर भी उनको हटा दिया जाता है। तो यहीं पे बोल बोल रही है कि गवर्नमेंट ने ये खुद नियम बनाया, खुद ही इसमें ये आ, कुछ कुछ वायलेट कर रही है इसको। इसके साथ ही ये कहते हैं कि जब सरकार जो ज़मीन लिया जाता है, ठीक है, छीना जाता है ट्राइबल पीपल्स के द्वारा, जब उसके ऊपर कुछ बनवाने के लिए इतना खर्च कर सकती हैं, तब ट्राइबल पीपल्स को जब वहाँ से हटाया जाता है तो उनको एक अच्छा जगह देने के लिए जहाँ पर वो रह सकते हैं उस पर क्यों नहीं खर्च कर सकती है। तो ऐसा एक क्वेश्चन उठाते हैं, ठीक है।
ना यहाँ पर एक फ़ोटो सा दिया हुआ है, ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें बताया जा रहा है जो इन्होंने क्वेश्चन पूछा लगभग आप बोल सकते हो उसका सोल्यूशन ही टाइप में। ये देखिए जो गवर्नमेंट है जब उन्होंने देखा कि ये बात सही है कि इनके साथ अन्याय हो रहा है, जो भी वहाँ पर रहते हैं ट्राइबल पीपल या फिर जो भी वहाँ पर फॉरेस्ट ड्वेलर्स मीन्स जो भी फॉरेस्ट में रहते हुए आ रहे हैं लोग, ठीक है, तो उनके लिए जो गवर्नमेंट है उन्होंने पास किया एक एक्ट जो कि है the scheduled tribes and other traditional forest dweller recognition of forest right act 2006। इसके तहत उन्होंने ये बोला कि इन, आ, देखो जो भी ट्राइबल पीपल्स थे या फिर जो भी वहाँ पे रहा करते थे, ठीक है, पहले से ही, उन लोगों को हक नहीं दिया गया था फॉरेस्ट के ऊपर, इस वजह से उनके साथ बहुत ज़्यादा बुरा होते आया हुआ है बहुत वक्त से, पुराने वक्त से, ठीक है। इसलिए वो कहते हैं कि ये जो एक्ट है इसमें ये उनको अधिकार दिया जा रहा है कि वो वहाँ पर रह सकते हैं, अपना अगर खेती करना चाहते हैं तो खेती, लाइक अपने सर्वाइवल के लिए। फिर जो है वो कुछ कल्टीवेट करते हैं ग्रेजिंग लैंड, जैसे कि कुछ भी जानवर इनको ग्रेज कराना, नॉन टिम्बर फॉरेस्ट प्रोड्यूस करना, जैसे कि आ, कुछ चीज़ के पत्ते को लेना, ठीक है, जो टूटे हुए टहनी रहती है उनको यूज़ करना जलाने, ये सब के लिए। तो देखा जाए तो इन लोगों को पूरा उसका अधिकार दिया गया है, ठीक है, फॉरेस्ट पे। और एक चीज़ और, ये लोग फॉरेस्ट को नुकसान नहीं पहुंचाते, उल्टा उसको बचाते हैं, क्योंकि ये लोग ऐसा नहीं है कि पेड़ों को काट करके जा रहे हैं पेपर बनाने, ऐसा नहीं है, वो लोग ऐसे यूज़ करते हैं तरीके से ताकि वो पूरा चीज़ कंजर्व रह सके। इसलिए यहाँ पर कहा गया कि इस एक्ट में एक चीज़ और पॉइंट आउट होता है कि उनका राइट है कि जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं, ट्राइबल पीपल हैं, वो लोग जो है फॉरेस्ट को और उसके जो बायोडाइवर्सिटी है, मीन जो भी जंगल में जो भी रहते हैं, मतलब जानवर ऐसे, सबको बचा के रखने का उनका अधिकार है। मीन्स अगर कोई आदमी आता है बोलता है कि मुझे पेड़ को काटना है या फिर जानवर को मारना है, तो ऐसा नहीं है, वो नहीं करने देंगे। तो ये चीज़ यहाँ बताया गया है। तो देख सकते हो इनको राइट देने का वजह यही है क्योंकि ये लोग फॉरेस्ट को किसी तरीके से नुकसान नहीं पहुँचाते हैं। नाउ यहाँ पर आता है कंक्लूजन। तो इसमें बोला जा रहा है कि देखिए जब भी कोई लॉ हो गया, ठीक है, ये सब साइन होता है, कोई भी पॉलिसीज़ बनती हैं, तो ऐसा नहीं कि वो उसी दिन से लागू हो जाती हैं, ठीक है ना। मतलब कि जैसा हमने देखा कि अगर आर्टिकल 15 और 17 बना था तो अगर वो लोग पूरा उसको फॉलो कर रहे होते तो दूसरे कोई लॉ को बनने का जरूरत ही नहीं था, क्योंकि आर्टिकल 15 और 17 ही कह रहा था कि आपको अनटचेबिलिटी ये सबको नहीं मानना मतलब ये सब चीज़ को ख़त्म करने के लिए, बट फिर भी लोग जो उसको मान रहे थे। तो देखा जाए तो ये जो एक इच्छा जो होती है इक्वलिटी के लिए, डिग्निटी के लिए, सम्मान हो गया, इज्जत हो गया, रिस्पेक्ट, ठीक है, ये नई नहीं है, ये बहुत पुराने वक्त से चली आ रही है। हिस्ट्री में भी ये सब चीज़ हम लोग देखते थे, अभी भी ये देखे जा रहे हैं। तो यही कहा जा रहा है कि यहाँ तक डेमोक्रेटिक सोसाइटी में भी ये जो सिमिलर प्रोसेस है ना, स्ट्रगल करने का, राइटिंग, नेगोशिएशन, ठीक है, एक तरीके से आप बोल सकते हो कि सौदेबाजी टाइप में, ठीक है, और फिर एक तरीके से इसका क्या है कि ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइजिंग, ठीक है, नीड टू कंटिन्यू, ये जा, ये जारी रखना, जारी रहना ज़रूरी है। क्यों? तो ये ज़रूरी इसलिए क्योंकि इससे धीरे धीरे ही जो है कुछ प्रॉब्लम सॉर्ट आउट होते हैं, ठीक है ना। अब ऐसा नहीं है कि समाज में आज ये चीज़ हुआ तो लोग मानने लग जाते हैं, अगर ऐसा होता तो भाई पूरा दुनिया एकदम बदला हुआ रहता, ऐसा नहीं होता। इसलिए ये सब चीज़ नीड, ये जरूर, एक ज़रूरी टाइप में ही है कि ये जो है जारी रहती है, जारी रहनी चाहिए, जिससे कि धीरे धीरे सुधार आता है, एकदम से नहीं आ पाता। वही यहाँ पर दिया गया है। तो आशा करूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो। पूरे इस वीडियो ने देखा था, ठीक है, इनके बारे में कौन कौन से एक्ट्स लगे, ठीक है, फिर हमने बॉक्सेस में देखा था कि स्कीम्स के बारे में देखा था, फिर जो कबीर हो गए उनके बारे में और भी जो लिखे गए थे, ठीक है।
पोएम्स इन सब के बारे में लिखा देखा था। तो आशा करूँ वीडियो अच्छी लगी, प्लीज़ वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दे, दोस्तों से शेयर कर दे, हाँ कमेंट करके जरूर बताएं कोई प्रॉब्लम है तो। तो इस वीडियो से इतना ही, मेरा पूरा गला गया है, दर्द कर गया, ठीक है, बोलते बोलते। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट चैप्टर में।